नमस्कार, स्वागत था एक बार कुर्मों आप सरी छात्रों का BPSC Maker के एक और एपिसोड में आज की से सेशन को प्राणब करने से पहले पिछले वीडियो में जो हमने आपसे तीन प्रस्ट पोछा था सबसे पहले वो देख लेते हैं तो इन तीन प्रस्टों में से हमारा पहला प्रस्ट था कि Child Level Tracking System में उतकरिष्ट कार के लिए बिहार को कौन सा अवोर्ड मिला था इस प्रस्ट प्रस्ट का राइट आंसर हमने रइपको बतलाए था बिहार को गोल्ड अवोर्ड मिला दूसरा प्रस्ट में हमने पोचा था कि हाली में एजिट FIH पुरुष होकी प्रोली में 2023 ये परतियुकता का खिताब किसे देश नहीं जिए तो इस परतियुकता का जो खिताब था ये नीदरलेंड ने अपने नाम किया हाला कि भारत की दृष्टिकोंट से बात करें तो हमने आपको बतला था कि भारत इस परतियुकता में चौथे अस्तान कर रहा वहीं पर तीसरा परस्ट ने हमने आपसे पोचा था कि कि इस अंठ्रिक्ष एजनसी के द्वारा हाल भी में यॉक्लिट स्पेस टेलेस्कॉप लॉंच किया गया यॉरोपिया स्पेस एजनसी यारे कि E.S.A. के द्वारा गोसित कीजिए कि जो भी परस्ट ने आप लोगों को पोचे जाते हैं आप लोग से कमेंट बॉक्स में लिखें और सारी जानकारी विस्तार को वग लिखें चलिए अब यहाँ पर हम आच चुके हैं आज की इस वीडियो के पहले प्रस्ट में सबसे पहले आप इस प्रस्ट को बिहार के रेंड़ फेल्स के अंतरगत एक इंपोर्टन प्रस्टों की स्रेणी में रखेंगे यहाँ पर मैं आप उस सारी जानकारी विस्तार पबग देने वाला यह पहला प्रस्ट की हालों में केंद्री सिक्षा मंतले दौरा जारी परदसंग ग्रेडिंग सूच सै यानि की अपिंटमेंच से ग्रैडिंग इंडेक्स में बिहार को किसी स्रेणी पर रखा गया है जो विकल्प यहाँ पर आपकी समख्ष दिये अगये है इसमें से कोई भी विकल्प सही नहीं है तो इस आभार पर इसका जो राइट आंसर है ये है उप्योक्त में से कोई नहीं अर्थात विकल्प नंबर D यहाँ पर इस प्रश्णी का राइट आंसर हो कम्प्लीट सूजी आप यहाँ पर देखेंगे परदस्तन ग्रेडिंस सुचकांग जो कि PGi के तरहर जो 10 स्ररस्णिया बनाई बाइगा है वो 10 स्रेणियों की बात करें तो आपकी समख्छ रहत दस स्रेणिया इन दस स्रेणियों में जो टॉप 5 स्रेणी है दीके सभी स्रेणी का जो नाम महीं पतत दिया गया है जैसे कि Top 5 स्रेडिय में दक्ष, उतकर्ष, अती उत्तम, उत्तम और और इसके बाद प्रचेश्टा वार, तो यहां पर देखे यह जो Top 5 जो है काटेगरी, इससे काटेगरी को लेकर जो निर्धारत किया गया है, जो ग्रेडिंग निर्धारत किया गया है, 940 से 1000 के बीच अंक या फिर जो आप यहां पर देख रहे हैं, तो इस Top 5 में, जो 10 स्रेडिया है, तो इन में से 5 स्रेडिय में कोई भी राज्य, या फिर कोई भी के अंदर सासित प्रदेश, या फिर कोई भी छेत्र को सामिल नहीं क्या गया है, ठीक है, यह जिए यहां से दान रखे, वहीं पर चाथे, सात्वे, आट्वे, नौवे और दस्वे की बात करें, तो चाथे कटेगरी का नाम दिया गया परतिश्था 2, सात्वा का नाम है परतिश्था 3, आट्वा का नाम है अकांची 1, नौवा का नाम है अकांची 2, और उसके बाद दस्वा जो अंतिम है इसका नाम है अक अब यहाँ पर आकांची 2 को हमने हाइलाइट क्यों किया है इसके बारे हम लोग जाने के आगे लेकिन यह ध्यान रखिए कि अब यह हाली में जो ग्रेडिंग सुचकांग या फिर जो कह सकते हैं परदसन ग्रेडिंग सुचकांग जारी किया गया सिख्षा मंत्राले के तरब से इसमें बिहार को रखा गया है अकांची 2 अर्थातर नौवी स्रणी में जिसका जो अंक है यह 471 से 520 के बीच है और इसके धातकुल लाखे 12 जग्मों या फिर 12 राज जी आफिर के अंदर सासित परदेश हो रखा गया है ठीक है तो यह चीज़े यहां से आपको दियान रखना है अब यहां पर आगे जो देखेंगे आप परचेश्ठा 2 हालकि यहां पर सायद आपको देख नहीं रहोगा तो हमने यहां पर इसे एकदम से अच्छी तरिके से इस तरह से आपके समग्ष परजेंट किया है तो यह गुजरात, केरल, महाराष्ट, दिल्ली, पुडुश्यरी और तमिलाड़ों है उसी परकार से अकांची 1 में कुल 13 जगह है और अकांची 2 की बात करें जिसमें बिहार है अलाकि इसमें कुल 12 जगहों का नाम सामिल है तो बिहार को रखा गया अकांची 2 में यह चीज़ाने क अगले प्रश्ण के, हमारा दूसरा प्रश्ण है कि करनाटक में आजयत 40 में राष्ट्य जुनियर ताइकॉंडो प्रतियुगता में बिहार के किस जीले की समनकुमारी ने रजत पदत अर्थाद सिल्वर मेडल जीता है देखें, यह बहुत ज़्यादा ख़बरों में है, ऐसे में इस प्रश्ण का हमारा राइट आंसर जो है यह है बेगुसराइग यानि की विखल्प नमबर सी यहाँ पर इससे प्रश्ण का राइट आंसर होगा, आप यहाँ पर शुमन कमारी को इससे तस्वीर में देख सकते हैं, आपको जानके देलू कि ताइकॉंडो फेड स्थान है सीमोगा यही पर इसका आयजन क्या है, और इसे प्रत्युक्ता में बिहार के बेगुसराइग जीले की खिलाड़ी स्वमन कमारी ने सिल्वर मेडल अर्थात रजत पदक अपने नाम किया, तथा बिहार को गरवानवित किया, यह यहां से ध्यानक है, मोल रुप से स्वमन कमारी बिहार की बेगुसराइग जीले की रहने वाले हैं, तो इतनी सारे बातें यहां से आप ध्यान रखेंगे, अगले प्रशन पर जाने से पहले आपको बतादू कि हमारे जितने भी इस्टेडी मेटरल और नोट्स वगरा है, खासकर के करेंट अफेर्स के, 2021 और 2022 वाला जो अब तक का सारा नोट्स है, डेली और मंतली साथ साथ की अरली वो आपको निशल को मिल जाएगा, और 2023 का तो वहाँ पर उपलब्द है ही, और जिस दिती से आप जोईन करेंगे, तब से अगले एक वर्स तक के लिए आपके पूर्स में एप्लिकेशन पर व हो सकता है, तो आप लोग इससे सिरिज को जरूर फोलो किजएगा, निश्वत तोर पर यहां से आपको बहुं सारे चीज़े सीखने को लिगा, चलिए अब यहां पर हम आच के हैं तीसरे प्रस्न पे, यह प्रस्न है कि निमलिकित में से कहां हाल्ही में, प्रतम अंतरराश् निमलिक भाड़त सरकार द्वाला विग्जांदववान नई दिल्री में हर्यत हाईडरोजन पर तीन दिवस्यं अंतरराश्ट्ये सम्मेलन 2030 का आएजन 5-7 2 2更जरर 3 क के आगै विग्यानधवान नई दिल्ली में भी इसका आजन किया गया और आपको धियान रखना ये तीन दिवस्य अंतराश्य सम्मेलन था जो कि पहुंच से साथ जुलाई 2003 तक आजन किया गया ये सम्मेलन का उध्धातन केंद्रे विदुत और नवीन यवंग नवीन करणिया उर्जा मंतरी श्री आरके सिंग द्वारा किया गया है तीक यह त्यान रखनाप अगला पर पाट है कि इसका उद्देश से हरित हाइड्रोजन या निकि ग्रीन हाइड्रोजन के विकास करना और अन देशों के अनवहों से सीख प्राप्त करना ही इसका मूल उद्देश है दरसल यहां पर आई है बात तक ग्रीन हाइड्रोजन की या फिर हरित हाइड्रोजन की तो ऐसे में यहां पर इसको लेकर आपके मन में स्वाल उट रहा हुआ है या कि होता क्या है यह किस परक इसको प्राइड्रोजन के पाइडरोजन काम साथ है इसको उद्ध के में धूरत के प्राइड्रोजन के हमें सम्झार की जो की पवन शरोड को उर्चाय की अभ्यों करके जल के विदुत तम्रत रहन का यह यहां से धानकी एक परकार से पर्यावर्ण के अन्पूल होता है, ठीक है, स्वक्ष उट्जा सुरोत का एक उधारन है, तो इसको लेकर यहां पर यह सार्चीजे दिखान रहेगा, और इसी दृष्टिकों को धिखाम दरतेवा भी हाल है, हरित हाइडरोजन पर एक तीन द आज सार्चीजे दुःजारोजन के संबंध में कौन सा विकलप सक्थ है, हमें यहां पर शत्त्य विकलप की पाचान करना है, जैसे कि इस परकार के जैसे जब भी प्रस्न एक्षान में बने, तो सारे विकलपों को आपको धिखान पर पढ़ पढ़ा है, तो सबसे पहला ज तो इसलिए अगर यहां पर पहला ही विगल्प सही हो तो सारे विगल्पों को चेक करना अती आउस सकते हैं तो दूसरा विकल्प यहां पर रहे कि भारत सिर्श अस्थान पर यह विकल्प यहां पर हमारा ओसकते हैं भारत में 65 पदल जीते यह भी विकल्प हमारा यहां पर ओसकते हैं तो finally एक ही आंसर यहां पर सही हुआ, यहीं कि विकल्प नबर A ही सही हुआ, तो इसका जो right answer होगा, यह विकल्प नबर A ही हो जाएगा, अब यहां पर इसको लेकर जो चीजे आप ठान रहेंगे, विस्तार को लग हमने हला कि सारे जानकारी आपके समक्त रखा है, जैसे कि व इस वित्रणदाजी युवाच चेंफिंशिप का यह लिमरिक एक अस्थान है आर्लेंड में, यहीं पर इसका आजन क्या गया, अब इसको लेकर जो पदक तालिका है, वो आपको धिहार नब करें, जैसे दक्षिन कोरिया ने खुल 11 पदक देते और पहले अस्थान पर रहा वज़ो यहां पर यह है, देखें, सिल्वर पदक के बात करें, जैसे कि अगर किसी दो टीम का, अगर टोटल पदक का जो संख्या एक जैसा होता है, तो जो उसका निर्धारन होता है, वो स्वर्ण पदक के अधार के होता है, यहां पर कंडिशन यह हो गया कि टोटल जो आरे व्या हो गया, और भारत दूसरे अस्थान पर रहा, विश्त वे युवा तिरंदाजी चेंपिर्शिप में, जैनिके विश्त वे तिरंदाजी युवा चेंपिर्शिप में भारत का अपं तक measップ कहीं बहारत है, कुल 11 पदक के सा था भारत इसमें दूसरे अस्थान पर रहा है हालाकि वहीं पर तीसरे अस्तान के बात करतू तीसरे अस्तान पर अमेरिका रहा है जिसने कुल दस पदक अपने नाम किया तीन श्वर्ण तीन रजट और चार कास्व तो यह टॉफ त्री देशों की सूची है इसको लेकर यहां से आप ध्यान रहेंगे इस परत्य पर तीन श्वर्ण के जोकी रुणिकार वर्ग में इन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम किया और वहें पर बिहार की द्रिश्टिकोंच देखें तो इसको लेकर हमने आपको चान कर दिया ता कि इसमें भारते जोड़ी प्रियांस जोकी बेगोसराइब बिहार के राने वा प्रियांस के बारे में आपको दियान आते हैं यह मोल रुख से बिहार के बेगोसराइब के रहने वाले तो इस प्रश्टिक से इतनी सारे जानकारी फिलाल दिया तखें कि यहां से एक जाम में प्रश्टिक पूछे जा सकते हैं नेक्स अब यहां पर हमारा होगा अगला पांचमा प्रश्न यह प्रश्न है कि किस सर्कार ने राज में हाले में मौ जंगल जामी योजना सुरू किया है तो इस प्रश्न का हमारा राइट आसर होगा उरिसा मौ जंगल जामी योजना का संब्ध है ये मूण रूख से उडिशा से इसको लेकर कई चीजें आपको याद रखना है जैसे कि पहला पॉइंट यहां बर है कि मौ जंगल जामी योजना की सुर्वात उडिशा सरकार के द्वारा किया गया दरसल यहां पर आपको ध्यानत में इस योजना का उद्दिश से अनुसूचित जन जाते हो और वन में रहने वाले अबादी के लिए आज़ेगा और खाद सुरक्षा सुनिशित करना और साती साथ उभे भूमी का सौमित भी परदान करना यह इसका दो-तीन मूल उद्दिश है जिसको लेकर अभी हाल में उडिशा स्तरकार के दोरा मौ जंगल जामी योजना की सुरवात के अधिकार और इस योजना की बात करें तो इस योजना से राज्य के लगवक साथ लाथ लोगों को मदद भी लेगा अगर इस परकार से देख जाए तो उडिशा भारत का पहला राज बना है जो की वेक्ति और शमदाइद दोनों को वन शमदाइक अधिकार परदान करेगा यानि कि यहां पर जू जानकारी हमने इस योजना के उद्देश वितार दिया कि अनुसुचित जन जातियों और वन में रहने वाले अबादी के लिए आजिव का और खाद से रक्षा सुनिशित करना और साथ साथ उन्हें भूमी का स्वावित्य परदान करना ऐसा पहल करने वाला भारत का पहला राज बनकर उडिशा और इसको संचाले क्या जाएगा मोज जंगल जामी योजना के अंतरगर अब यहां पर हम आचके चाठे प्रश्न पे यह प्रश्ने की निमलिखित में से किस बैंक ने हाल ही में कामश्वर राव खौदावंती को अपना नया मुख्य वित्य अधिकारी यानि की चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर अर्थाथ सीया को न्यूक्त किया है किस बैंक ने तो राइट आंसर होगा किस बैंक अर्थात SBI ने हाल ही में कामश्वर राव खौदावंती को अपना नया मुख्य वित्य अधिकारी या पिर चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नुक्त किया है दरसल कुछ चीजें और भी है जो कि आपको दिहान रखना है कि उनका जो कारिकाल है एक जुलाई दोजार तेश से परभावी है होई कर आपको जानकर जृत कर शार्शन तांब भारत में तुक हो तीन परसडेंसी में बाट अगया था तो यह तीन परस्ड sexy में बातना तो यह तीन पर सकती हम लिस– और जो बंप्व आप आफ मंबै और उसके इंटरिक यहां Bank of India बेंक का गठन क्या गया था अगर च्मेर प्रस्ब बने की Ephemen Bank of India के सापना का गवी था तो 27 श जन्वरी 1921 पिन तीरो पर्सिजेंसी के बैंक को संpir अ करते हुए Ephemen Open Bank of India का गठन क्या गया था लेकिन इसके बाद आपको धिहान रखना है कि फिर अजादी के बाद 1 जुलाई 1955 को भारते इस्टेट बैंक के रुप में इंपरियल बैंक आप इंडिया का पुनर गठन के आगया है। अरथात कहने का सेंस यहां पढ़िया है कि इंपरियल बैंक आप इंडिया का पुनर गठन करते थे 1 जुलाई 1955 को भारते इस्टेट बैंक की अस्थापना में थी। सब 35 को भी थी। अब अरतमान में जो आरगाई की चुका सकते हैं गवर्नर है वो है सक्तिकांत दास जो की 25 वे गवर्नर है इस यह जहां रखेंगे और आरगाई गवर्नर सक्तिकांत दास को लेकर हलांकि हमने कई सारी जानकारी आपको विश्तार पुलब दिया है तो यहा अब अगले प्लशने पर जाने से पहले एक जनकर ये भी आपको देतों खास करके वैसे छात्रों को जो घर बेठे वीकी जानके तयारी में लगए यह online और PDF दोनों mode में आपके लिए उप्लम्द है, निश्य तोर पर यहां से आप अपनी तयारी का वेहतलीन तरीके से मुल्यांगर कर पाएंगे, अप्लिकेसर पर जब आप इस course को पर्चेश करेंगे, तो ध्यान रखने आपको वहां पर एक promo food apply करना BM100 का, जिस वाद आप offer का लाव उठा पाएंगे, इसी course में सिल्वास अधारित नोट से संपूर्ण बिहार जी के करेंड रखने का पूरा का पूरा package, बिकिसी का previous air paper आदी इसमें आपको मिलने वाला, महाज 399 रुपियां ये तमाम चीज़े आपको उप्लम्द की गई है, no doubt हमारे content का quality बहुत ब प्रशन के प्रशन है कि कि सर राज्य या फिर केंदर सासित प्रदेश ने विश्विद्यालियों के प्रोफेसरों के शेवा निवरती की आयों बढ़ाकर 65 वर्स कर दिया, तो देखें इस प्रशन का जो right answer होगा, ये होगा जम्मो कस्मिर, यानि कि विखलक नंबर B यहाँ पर इसे प्रशन का right answer होगा, दसल इसमें पहला प्रशन के जम्मो कस्मिर सरकार ने हाले में विश्विद्याले में प्रोफेसर की सिवा निवरती यानि कि रिटार्मेंट की जो आयों है, वो 62 वर्स से बढ़ाकर 65 वर्स कर दिया है, यानि कि जो अब तक जो आयों निरधार जार की इस प्रशन एक्जाम सिवानिवरति की हम बात करें जहां से लिए जैसे कि सरवची नेले के नाधिस की जो आयों होती की वो 65 वर्स की होltी है, वह ہim बात करें зовут सुप्रीम कोड के अत्रिकत है हाई-कोड अरसाथ उच्छे नेले की तो उच्छे नेले में ये जो आ इपतियों को लेकर यहां से भी प्राष्मती पते हैं यहां से जानधे करने का नियुंतंप आयो जो ह होनी चाहिए वहीज़े पर हम अगले पॉइंट में बात करें राज़ सबस्क्राइब की नियुंतंप आयो पहने चाहिए यह होता, थीसवाब, राज्तवा स्दस बनने के लिए नियुनतव आयों होने चाहिखे तीस वर्सका, और वहीं पर लोग्सवा स्दस बनने के लिए जो नियुनतव आय wizard होए 25%, तो यह हो आप लोग पर सुभार करने ही 25 निवल की 30 सब्वाब और हमने आपको बतलाया था कि राज्तवा और लोग सब्वा दोनों में से अकॉण वहां पर हमने इस जी आपको बतलाया था राज्तवा जो है ये आपको ध्यानतना उच्छ सब्वा जालाता जबकि लोग सब्वा के बात करें ये निम्न सब्वा जालाता ये चीज़े यहां से ध्यानतना है राज्तवा उच्छ सब्वा और लोग सब्वा निम्न सब्वा ठीक है आपको याद होगा हमने आपको बतला चलिए यहां पर अब हम चलते हैं अगले प्रश्न फेक हमारा अगला होगा आठाव प्रश्ने की हाली में लेकित पुस्तक के लेखक या फिर लेकित का निम्दलेकित में से कौन है देखे इस प्रश्ने का जो हमारा राइट आंसर होगा यह है विकल्प नमबर ए यानिकी अनिता भरत साथ आप यहां पर कलर्श ऑफ डिवोस्न नामप इस पुस्तक के कवर पेच को देख सकते हैं इसकी लेकित का है अनिता भरत सा अर्था तो विकल्प नमबर ए यहां पर इससे प्रश्नी का राइट आंसर होगा इसी चीज़ को यहां पर लिखा गया कि कलर्स ऑफ डिवोस्न नामप पुस्तक की लेकित का अनिता भरत सा है हलाकि हालिया लिकित कुछ पुस्तक वर लेकित की बात करें जहां से घाम में परश्ने बन सकते हैं यह कुछ बहत्पूर्ण पुस्तक है जहां से एक जाम में पुरशने बनना स्वाभावित है जैसे कि विपिन तब मैन बिहाइंड दो यूनिफॉर्म के लेकर करचना बिश्ट रावत यह सारे जानगारी हमने आपको अल्डेडी दिया है विपिन रावत जो थे वो भारत के पहले Chief of Defense Staff थे तमिलनाडू के कुन्नूर में हवाई दुरगटना में उनके मौत हो गई थी उनके पत्मी सिम्यत कुल 14 लोग उसमें सवार था जो कि उस विमान का नाम था MI-17-E-5 इसी विमान के दुरगटना गरश्ट होने के बाद इसमें सवार 14 लोगों के मौत दुरगटना स्थल पर ही हो गई थे तो विपिन तमेल विहांड दुनिफॉर्म की लेकर है रचना बिश्टर रावत दूसरा है कि अजगूड एज माई वर्ड तो इसके लेकर है के अम चंद्रशेकर वार एंड गुमेन के लेकर है म-A हसन अगला है तुम पहले क्यों ही आए इसके लेकर है कैलास सत्यारति जादू नामा के लेकर है जावद अक्तर इसके अखरित विनिंग दौ इनर बैटर क इसके लेखक है ममता कालिया नेक्स्ट है यहां पर इंडिया इगनामी प्रम नेहरू टु मौधी इसके लेखक है वपाले बाल किरिशनल दा लाइट भी गैरी ऑवर कमी इन अन्सर्टें टाइम्स इसकी लेखका है मिसेड अबमा जो की प्राग अबमा की पत्नी पुर्वर र इस प्रशन है कि निबले के प्लेसे किस भारते बैडवेटर खिलाडी ने करनाडा ओपन 2023 का खिता जीता है इस प्रशन का हमारा राइट आंसर होगा विकल्क नमबर बी यानि की लक्ष से आप इने यहां पर इस तस्विर में भी देख सकते हैं यह अलमोडा उत्राखंड क आपको यहां पर वो सारे जानकारी बिलेगी जैसे कि अलमोडा उत्राखंड के बैडवर्टर खिलाडी लक्ष सेन ने हाली में करनाडा ओपन 2023 का खिताब जीत कर देश को गर्वानित किया है हलाकि 2023 में यह उनका पहला खिताब है लक्ष सेन की बात करें तो यह महज 21 वर्स तेश का अपने नाम के और चीरी सटलर ली सी फैंक को रजट पदर रथातर सिल्वर मेडल से संतोष्ट होना पड़ा अब यहां पर हमने चर्शा किया लक्ष सेन की तो लक्ष सेन को लेकर कुछ चीज़े आप यहां पर रखान लगेंगे कि 2022 में बर्मिंगम ब्रेटेन में आजित जोबा था 22 वा राष्ट मेंडल खेल तो यहां पर इन्हों ने भारत को गोल्ड मेडल अर्था तो स्वर्ट पदर दिलाया था हाला कि यहां पर कुछ चीज़े और भी है कि भारत सर्कार ने नामबर 2022 में यानि कि जो राष्ट मेंडल खेल आजित रहा था इसके जो आज़त था यह अठाइसे जुलाई 22 से आठ अगस्त तक या गया था और यह इसका सकते हैं इसका जो संस्क्राइब था 22 वा संस्राइब यह भी आपको यहां से ध्यान रखना है संस्क्राइन को लेको भी एकजाम में प्रस्टने बनते हैं और भारते अथलीटों के दि कमेंटबक्स में करना है वीडियो को पहुच किजिए कंटबक्स में जाए वहां पर कमेंट किजे कि वर्मेंगे प्राश्टन में खेल जो आज आज द्वाता 22 से यन कि पिछले वरस पदद तालिखा में भारत को कौन सा अस्थान मिला आप लोग प्र लिखिए कि पदद त जो सिर्वोच संता है यह है विस्ट बैडवेंटन मासंग और अगर हम बात करें इसके स्थापना की यह थी पाउंच जुलाई उनिसाथ चौटीस कुप और नौ संसापक सदस्ट देशों के साथ बंदन में इसकी अस्थापना की गए थी अगले प्रशन भी हमार अगले प्रशन भी हमार अगले अगले प्रशन भी यह थी प्रशन की निवलिकित में से किसने हाल में ब्रिटिस ग्रेंड प्रिक से 2030 का खिताब जीता है तो इस खिताब को भी हाल में अपने नाम किया है मैक्स वरस्टेपन ने और रिकल नबर ए यहां पर इससे प्रशन का राइट आंसर होगा हाल में अज़ित ब्रिटिस ग्रेंड प्रिक से 2030 का खिताब रेडवल के फर्मॉला वन ड्राइवर मैक्स वरस्टेपन ने इस खिताब को अपने नाम किया ब्रीटिस ग्रेय प्रिक से Wealth 46 ग्रेंट इसका खिताब अभिकहाले में रेडवल के ड्राइवर मैक्स वरस्टेपन ने अपने नाम किया यह पिर ड्राइवर यए रेसर भी बोलसकते हैं कि रेडवा ऊ-रेसर है मैक्स वरस्टेपन ने इस खिताब को अपने नाम किया जबकि वहीं पर दूसरे अस्थान के बात करें तो मैकर रेलर के लेंडो नौरी से दूसरे अस्थान पर रहे हैं जबकि मर्सरेज के रेसर लूइस हैमिल्टर इसमें तीसरे अस्थान पर रहे हैं हाला कि इसको लेकर हमने एनिकी फर्मॉला वन को लेकर हमने सार चीज़े आपको विस्तार को रबत दाये हैं 2023 में जो ये फर्मॉला वन रेसिंग प्रत्योकता आज़ेत हुई है तो इसके विज़ताओं की जो सूची है अब तक की वो यहां पर हमने आपके समख्च रखा रहा है जो अब तक आयजित हुए है वो आप यहां पर देख सकते हैं हाला कि इसमें से एक ये वाला जो है इमेलिया रोमेगना ग्रैंड फ्रिक्स ये वाला कैंसल वाता है तो यह रद हो जोगा है इसका रिजल्ट नहीं आया यह चीज़े भी आप यहां पर दियान लखेंगे कारण यह था कि बारिस और बार की कारण ही इसे रद कर देख लेकिन अब यहाली में इस ग्रैंड फ्रिक्स का किताब जीता है मेक्स और इस्टेपन जो कि फर्मॉला वन ट्रेडबूल के रेसर नेक्ष्ट इंग्यारों प्रस्णे की हाली में ख़बरों में रहा थ्रेट्स मॉबाइल एप को किस कंपनी द्वारा लॉंच किया गया है थ्रेट्स मॉबाइल एप की बात करें तो इसे अभी हाली में लॉंच किया गया है मेटा की तरफ से विखल्ब नंबर ए यहां पर इससे प्रस्णिका है राइट आंसर मार्क जुगरबर की जो स्वामित वाली कंपनी है मेटा तो 6 जुलाई 2023 को थ्रेट्स नमा के एक मॉब आप है यह टेक्स्ट आधारे चैट एप है और इस एप को व्यापक रूप से ट्वीटर के विखल्ब के रूप में देखा जा रहा है यानि कि ट्वीटर का जो अल्टरनेट एप है वो है यह त्रेट्स यहां से जाना है अब यहां पर आगे के कुछ फॉइंट को हम लोग आपुल यहां से द्यान लगना है इतनी सारे जानकारी यहां से आपको मिलती है नेक्स टप यहां पर हमारा होगा बारवा प्रस्न यह प्रस्न यह की गूगल ने किस देश का एक परमुक त्योहार तानवाथा का जशन नडूडल बनाकर मनाया है आप यहां पर इससे तीन प्रस्ण भी आज की से वीडियो में है पैरा प्रस्ण की बिहार के उद्यों मंत्री शमिर कुमार महा सेट ने रही में बिहार के किस जीले में खादी मौल खोलने की गोशना की दूसरा प्रस्ण की भारत और किस देश ने साथ जुराई 2023 को चिनावी सहयोग के लिए समझाथा ग्यापन पर हस्ताक्षर किया तीसरा प्रस्ण की हादी में किस देश ने भारत से आयतित सभी भार्मा उत्वादों पर सक्त गुनवत्ता नियंतरण जावच का आदेश दिया यह तीनों प्रस्ण की जानकारी ओड़ेटी हमने आपको दे दिया है आप लोग कमेंट बक्स में लेखें किसका राइट आंस पूट चुका है जिससे फीडियाप को पढ़िया निश्य तोर पर आपकी तैयारी बैतर होगी जिसमें विहार राष्ट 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 तीनों घटनाओं का एकदम से विस्ताथ से संग रखे गया है तो दस्तों आज की इस वीडियो को हम यहाँ पर स्वाप्त करते है झाल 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 झाल